नमस्ते दोस्तों, आज के दिन मार्केट में जो वोलेटिलिटी हम लोगों को देखने को मिल चुकी है उसके पीछे के रीज़न को हम लोगों को समझना पड़ेगा। फिर एनएसई की तरफ से जो खबर निकल के आई है उसका क्या इम्पैक्ट हो जाएगा और आज के जो सीपीआई और आईआईपी के आंकड़े हैं वो हमारे लिए अहम क्यों है ये जानने की कोशिश करेंगे। यूएस मार्केट में आज रात को जो सीपीआई का आंकड़ा आ जाएगा वो कल के दिन मार्केट में कितना गैप होगा वो डिसाइड करेगा। और कल LIVE MARKET में हम लोगों को अगर यूके का जीडीपी ग्रोथ का आंकड़ा आता है तो वो भी एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर की तरह काम करेगा। तो इन सभी पॉइंट को मद्देनजर रखते हुए कल कहां पर बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिलेगा इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एनएसई की तरफ से जो खबर आई हुई है उसको देखते हुए। एनएसई के स्टॉक में हम लोगों को आज के दिन गिरावट देखने को मिल चुकी है। उसके पीछे का रीज़न जो है एनएसई ने अपना वन परसेंट चार्ज जो है वो घटाया हुआ है कैश और डेरिवेटिव सेगमेंट के ऊपर से। इससे क्या हो जाएगा, एनएसई में जो वॉल्यूम होता था वो वॉल्यूम में थोड़ी सी बढ़ोतरी हम लोगों को देखने को मिल सकती है, लेकिन overall NSE point of view से देखें तो उसका प्रॉफिट और जो रेवेन्यू है वो कम हो जाएगा। इसकी वजह से ये स्टॉक में हम लोगों को गिरावट देखने को मिल चुकी है। अभी देख लेते हैं कि कल के दिन मार्केट में क्या होने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट एक हिस्टोरिक हाई के ऊपर कंसोलिडेट कर रहा है। जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ था, मार्केट में हम लोगों को ये जो ट्रेंड लाइन मिल रहा है ये ट्रेंड लाइन के करीब यहाँ पर हम लोगों को एक रिवर्सल वाला पैटर्न देखने को मिल चुका है। लेकिन एफआईआई का जो आंकड़ा है वो आंकड़ा हमें clear cut indication down side के मोमेंटम का नहीं दे रहा है। डाउन साइड का स्ट्रॉन्ग मोमेंटम कब स्टार्ट, स्टार्ट हो जाएगा, जब मार्केट इस लेवल के नीचे आ जाएगा और यहाँ पर एफआईआई की तरफ से भी हम लोगों को डाउन साइड के पोजीशन बनते हुए दिखाई देंगे, तभी मार्केट में एक तेज गिरावट हम लोगों को देखने को मिल सकती है। तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन निकल करके आ रहे हैं, ऊपर की साइड में हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ये निकल करके आ रहा है और नीचे की साइड में हम लोगों को जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट वाला लेवल निकल करके आ रहा है वो ये वाला लेवल है। इन बिटवीन मार्केट जो है वो रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाते हुए अपसाइड की तरफ कंटिन्यू रख सकता है। मार्केट को डाउन साइड आने के लिए आइदर इस वाले सपोर्ट लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा या फिर इस लेवल के नीचे आना पड़ेगा और एफआईआई की तरफ से यहाँ पर डाउन साइड के पोजीशन बनने चाहिए, तभी जाके मार्केट में डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर आप आज के दिन का मोमेंटम देखोगे तो आज के दिन मार्केट ने बहुत ही वोलेटिलिटी का माहौल दिखाया। यहाँ पर देखोगे तो इनिशियली अपसाइड का मोमेंटम दिखाया और फिर स्ट्रॉन्ग सेलिंग के बाद मार्केट में एक डाउन साइड का भी मोमेंटम आ गया। इस वोलेटिलिटी के पीछे का रीज़न मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन करके बताया हुआ है। अभी इस वोलेटिलिटी वाले माहौल को किस तरीके से कंसिडर करना है इसको पहले समझने की कोशिश करते हैं। जो लोगों को यहाँ पर बनाया हुआ चार्ट पैटर्न समझ में आया रहेगा, वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में मुझे उसका नाम बता दीजिए। अभी देख लेते हैं कि कल के दिन क्या होने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी मार्केट में जो है एक डाइसी सिचुएशन बना हुआ है। इस डाइसी सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए हम लोगों को यहाँ पर ये जो पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है ये पैटर्न बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। इस पैटर्न को टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं ट्रायंगल पैटर्न। ये जो ट्रायंगल पैटर्न है, कल के दिन मार्केट अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। मार्केट को बाईस हज़ार तीन के नीचे आना चाहिए, तो हम लोगों को हाई प्रोबेबिलिस्टिक डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मार्केट में एक डाउन साइड का मोमेंटम बना हुआ है और डाउन साइड के मोमेंटम में यहाँ पर रेंज बाउंड जोन में ये पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ये बहुत ही हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिल सकता है। कल के दिन में मार्केट में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है ये डिपेंड रहेगा आज के दिन, आज रात को यूएस मार्केट में किस तरीके से आंकड़े आते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ है, अगर कल के दिन मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलता है तो हल्का सा अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। यह हमारा फर्स्ट रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा और ये हमारा सेकंड रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा। ये price action point of view से ये डेटा हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल चुका है। मार्केट अगर डायरेक्टली गैप डाउन हो जाता है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल कौन सा निकल के आएगा, ये ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। नीचे की साइड में कल आज के दिन जहां पर सपोर्ट लिया हुआ था वो बाईस हज़ार दो सौ सत्तासी का लेवल जो है वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा। यहाँ से ऑलरेडी एक बाउंस बैक हम लोगों को देखने को मिल चुका है। तो कल के दिन दोबारा मार्केट इस लेवल पर आकर कंसोलिडेट करता है बाईस हज़ार दो सौ सत्तासी के लेवल के ऊपर, तो यहाँ से मार्केट अगर ब्रेक करने के बाद दोबारा डाउन साइड का मोमेंटम मार्केट रिज्यूम कर सकता है। ये हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी निकल करके आ रहा है। अभी देख लेते हैं कि bank nifty में किस तरीके का सिनेरियो यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कल के एनालिसिस के वीडियो में मैंने आपको क्लियर कट बताया हुआ था, सैंतालीस हज़ार दो सौ बारह का जो लेवल है इसको मार्केट ब्रेक करेगा तो हम लोगों को डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये डाउन साइड का मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल चुका है। अभी आज का दिन जो था वो बहुत ही डाइसी था। ये डाइसी दिन में हम लोगों को एक अच्छा खासा प्राइस पैटर्न भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आज के दिन भी हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल निकल करके आ रहा है वो सैंतालीस हज़ार दो सौ बारह का है। कल के दिन मार्केट फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को डाउन साइड की तरफ मार्केट ब्रेक करेगा तो डाउन साइड का मोमेंटम हो सकता है। यही हाई प्रोबेबिलिस्टिक ट्रेड हमको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मार्केट में क्लियर कट अपसाइड के पोजीशन कब बनना स्टार्ट हो जाएंगे, तो यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन निकल करके आ रहा है, जब मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तभी जाके हम लोगों को अपसाइड का मोमेंटम बनता हुआ दिखाई देगा। मतलब सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का जो लेवल है ये सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ही मार्केट में बाइंग जो है वो बायर लोग इंटरेस्टेड रहेंगे। इन बिटवीन वाले जोन में मार्केट रेंज बाउंड मोमेंटम दिखा सकता है। इसमें ज़्यादा कुछ आप अपॉर्चुनिटी की उम्मीद मत कीजिए। मार्केट को आइदर इस ऊपर वाले रेंज को ब्रेक करना चाहिए या फिर ये नीचे वाले सपोर्ट लेवल को ब्रेक करना चाहिए, तभी जाके हम लोगों को बड़ा मोमेंटम कल के दिन देखने को मिल सकता है। अगर कल के दिन LIVE MARKET में मुझे कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है, जैसा मैंने आज के दिन यहाँ पर आपको बता दिया था, वैसे ही अपने इस फ्री वाले Telegram Channel में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.